सब्सक्राइब नाओ और प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अन अपडेट नमस्टार फ्रेंड्स राश्ट्रे ब्लाइंड यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप सभी से रिट्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को और पर सेट करना बिल्कुल भी न भूलें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिटेशन सबसे पहले आपको मिल सकी अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कॉमेट में अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी न भूलें आप हमारे चैनल के अबाउट में जाते हमारे वाटसाप ग्रूप का फॉर्म फिल करके हमारे वाटसाप ग्रूप का हिस्सा बन सकते हैं फीमेज के लिए अलग से इट वाटसाप ग्रूप है तो आप फॉर्म भरके उसमें एड हो सकते हैं साथ ही अपने चैनल के अबाउट में हिंदी अडियो शायरी एक दूसरी यूटिब चैनल का भी लिंक है आप चाटर उसको भी सस्क्राइब करें हमारे टेलीडाम चैनल और हमारे वाटसप चैनल का लिंक भी आपको अबाउट में मिल जाएगा आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं इसके साथ ही अगर आप अपनी वीडियो के लिए कोई म्यूजिक चाते हैं तो हमारे टेलीडराम चैनल का लिंक अबाउट में दिया हुआ है तो आप हमारे टेलीडराम चैनल आडियो म्यूजिक फैट्टरी को वहां से ज्वाइन कर सकते हैं तो आपना ज्यादा समय न लेती हुए अब ले चलती हूँ आपको वीडियो ट्योर दूसरे दिन प्राता काल राजजनक से महश विश्वामित ने कहा हे राजन दशरत के इन दोनों कुमारों के इक्षा पिनाख नामक धनुष को देखने की है अता आप इनकी इक्षा पूर्ण करने की विवस्था कर दीजिए राजजनक के कुछ कहने से पूर्व ही राम ने कहा हे नर्शेष्ट पहले आप हमें पिनाख का वृतान सुनाई है हमने सुना है कि पिनाख शंकर जी का प्रियधानुष है शिवजी के पास से या आपके पास कैसे आया इस पर मितला पती जनक बोले हे राम एक बार प्रजापती दक्ष ने बहुत विशाल यग किया दक्ष जी शंकर जी के स्वसुड थे अपने जमाता से अप्रसन के कारण उन्होंने उस यग में ना तो शिवजी को आमंतित किया और ना ही अपनी पुत्री सती को पती के समझाने बुजाने की परवाना करके सती अपनी पिता के साथ गेहा यग में पहुँच गई वहां सती का बहुत अपमान हुआ सती ने देखा कि देवताओं के लिए यग का जो भाग निकाला गया था उसमें शीव जी का भाग था ही नहीं इससे कृद्ध होकर सती ने यग कुंड में कूद कर अपने प्राण त्याग दिये महादेव जी के गणों ने जो सती के साथ राजा दक्ष के हाँ आय थे लोट कर महादेव की को सारा व्रतान सुनाया सती की मृतु की सूचना पाकर महादेव जी बड़े कुद्ध हुए उन्होंने राजा दक्ष की यग भूमी में जाकर उस यग को नश्ट कर डाला फिर वे अपना पिनाक नामक धनुष चढ़ाकर देवताओं को मानने के लिए अग्रसर हुए क्योंकि देवताओं ने उस यग का भाग महादेव को नहीं दिया था महादेव जी का या योड रोदरूप देखकर सारे देवता बहुत भैभीत हुए देवताओं ने अनुने विने करके महादेव जी का क्रोश शांत कराया क्रोश शांत होने के बाद महादेव जी ने पुनाग को देवताओं को दे दिया और कैलाश परवत लोट गए देवताओं ने उस धनुष को हमारे पूर्व पुरुष देवरात को दे दिया तभी से यह धनुष हमारे यहां रखा है हमारे यहां पूर्व जो का इस्मृतिक चिन होने के कारण हम इस धनुष की देखभाल समान सा सम्मान करते चले आ रहे हैं इसी बीच एक बार हमारे राज्जु में अनावरिष्टी के कारण सूखा पड़ गया जिससे प्रजार्यनों को भयंकर कष्ट का सामना करना पड़ा उस कष्ट से मुक्ती पाने के लिए मैंने बहुत बड़ा यग्र किया पुरोहितों की आदेशा नुसार अपने हाथों से खेतों में हल चलाया हल से भूमी खोदते खोदते भगवान की इच्छा से मुझे एक परम रूपवती कन्या प्राप्त हुई उसे मैं अपने राजमहल ले आया और उसका नाम सीता रखकर अपनी पुत्री समान उसका लालन पानन करने लगा जब सीता की शोरावस्था को प्राप्त हुई तो दूर दूर तक उसके सौंदर एमंगुणों की ख्याती फैलने लगी तेश देशांतर के राजकुमार उसके साथ विवा करने को ललाईत होने लगी मैं अद्बुत पर आक्रमी युद्धा के साथ ही सीता का विवा करना चाहता था अता मैंने ये प्रतिग्या कर ली कि शिवजी के धनुष पिनाग पर प्रत्यंचा चाढ़ा देने वाला वीर राजकुमार ही सीता का पती होगा मेरी प्रतिग्या को सुन कर सहस्त्रों राजकुमार और राजा महराजा समय समय पर अपने बल की परिक्षा करने के लिए आए परंतु पिनाग पर प्रित्यंचा तरहाना तो दूर वे उसे तिल भर खिसका भी ना सके जब वे अपने उद्देश में इस प्रकार निराश हो गए तो वे सब मिलकर मेरे राज में उत्पात मचाने लगे मेरे प्रिदेश को चारो ओर से घेर लिया और निरी प्रजाजनों को लूट कर आतंग फिलाने लगे मैं अपनी सेना को लेकर उनके साथ निरंतर युद्ध करता रहा वे अनेक राजा थी उनके पास सेना भी बहुत अधिक थी इसलिए इस संगर्ष में मेरी बहुत सी सेना नश्ट हो गई इस पर मैंने भगवान को सहारा मान कर उनकी तपस्या की मेरी तपस्या से प्रसंद होकर भगवान ने मुझे देवताओं की चतुरंगणी सेना प्रदान की उस सेना ने आतताई राजाओं के साथ भयंकर युद्ध किया और सभी उपत्रवी राजकुमारों को भगाया उनके भाग चाने के बाद मैंने सोचा कि एक विशाल यग करके इस अफसर पर अपनी प्रतिग्या पूरी करूँ और सीता का विवाह करके निशिन्थ हो जाओं इसलिए मैंने इस महान यग का आयोजन किया है अब जो भी कोई महादेव जी के इस धनुष की पृत्यंचा चढ़ा देगा उसी वीर पूरुष के साथ में अपनी अनुपम गुणवती पुत्री सीता का विवाह करके निशिन्थ हो जाओंगा मितला नरेश के यह वहाँ से विदा हो जाने के बाद रिशी विश्वा मितर राम और लक्षमर को लेकर यग मंडप में गए यग मंडप को अत्यन्त सुरुची के साथ सजाया गिया था उस भव्य मंडप को देख कर लगता था मानोवह देवराज इंद्र का दरबार हो देश देशांतर के राजा महाराजाओं के बैठनी की अतिसुंदर विवस्था की गई थी मंडप के उपर बहमोल रत्नों से बने जालर युक आकरशक व्रस्त्रों का वितान लगाता ना हुआ था वितान के चारों और सहराते हुए पताकाईं मितलापती की कीर्थी को परदशित कर रहे थे बीच बीच में रत्न जरित स्तंब बनाए गए थे वेद पाठी ब्राम्मन एवं तपस्वी शांति पाठ कर रहे थे देदी प्यान वस्त्रा भूशनों को धारण किये राज कुमार अपने अपने आसनों पर विराजमान थे ऐसा लग रहा था मानों सैकणों इंद्र अपने वैभो और सौंधरे का प्रदशन करने के लिए माराज जनक की यग भूमी में एकत्रित हुए हैं इस सौंधर का अवलोकन करने के लिए जनक पुरी की लावण मनी रमनियां अपने घरों के जरोकों से जाक रही थी गरजन तरजन करते हुए पिनाक को इस मनो मुग्दकारी वातावरण में यग भूमी में लाया गया सभी की उस सुक्त तरश्टी उसी पर घूम गई सहस्त्रो व्यक्ति उस धनुष को एक विशाल गारी में धीरे धीरे खीच रहे थे उस विशाल काई व्रज के समान धनुष को देख कर बड़े बड़े बलवानों का धैरे छुटने लगा और पसीना आने लगा पिनाक को यथा स्थान पर इस्थापित कर दिया गया राजा जनक के जेश्ट पुत्त सीता एवं उनकी सहलियों को साथ लेकर धनुष के पास आए और बोले ही संपूर्ण राज के राजाओं और राजकुमारों महराज जनक ने प्रतिग्या की है कि जो कोई महादेव जी के इस बनाक नामग धनुष की प्रत्यंचा को चढ़ाएगा उसके साथ मितला पतिना महराज जनक अपनी राजकुमारी सीता का विवाह कर देंगे राजा जनक की इस प्रतिग्या को सुनकर राजा और राजकुमार बारी बारी से उस धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाने के लिए आए किन्तु भर पूर प्यास करके भी उस पर प्रत्यंचा चढ़ाना तो दूर उसे हिला भी ना सके अंत मेवे लज्जित होकर सिर जुकाकर तथा श्रीहीन होकर अपने अपने आसनों पर लोट गए जैसे कि नागराज अपनी मणी गवां कर लोट आते हैं इस प्रकार एक एक करके सब राजाओं और राजकुमारों को विफल मनोरत में लोटता देख महराज जनक को बहुत दुख हुआ उन्होंने बड़ी निराशा के साथ मर्म भेदी स्वर में कहा संपूर संसार के विख्यात शक्तिशाली योदा यहां विद्धमान है किन्तो बड़े दुख की बात है उनमें से कोई भी पिनाक पर प्रत्यंचा नहीं चड़ा सका उनकी इस असफलता को देख कर ऐसा प्रतीत होता है कि प्रत्वी शूर वीर छत्रियों से खाली हो गई है यदि मुझे पहले से ग्यात होता कि अब इस संसार में वास्तों में कोई शत्रियोदा नहीं रहा तो मैं ना तो धनुष्यग का अनुष्ठान करता और ना ही अच्छी पितिग्या करता लगता है मेरी पुत्रि सीता आयू परियंत कुवारी रहेगी पर मातना में उसके भाग में विवाह लिखा ही नहीं महराज जनक की बात सुनकर उन सभी राजाओं और राजकुमारों ने जो अपनी असफलता से पहले ही लज्जित हो रहेते शुब्ध मन से द्रश्टी नीचे जुकाली राजा जनक के द्वारा की गई इस भर्टनास का उनके पास कोई उत्तर नहीं था परन्तु अयोध्या के छोटे राजकुमार लक्षमर को मिथला पत्ती द्वारा समस्त चत्रियों पर लगाया गया लांचन सहन नहीं हुआ अपमान करने वाले हैं आश्यर है आपने ऐसे अपमान जनक शब्द कहने का साहस कैसे किया जहां प्रतापी सूर्वकुल का साधारण व्यक्ति विद्वान हो वहां भी कोई इस प्रकार तिर्सकार बड़े शब्द कहने से पूर्व अनेक बार उस पर विचार करता है पिर यहां तो सूर्वकल के मरी श्री राम चंद साक्षत विराजमान है आप शिव के इस पुराने पिना की इतनी गर्मा सिद्ध करना चाहते हैं तो मैं बिना किसी अविमान के कह सकता हूं कि इस पुराने धनुष की तो बात ही क्या यदि मैं चाहूं तो अपनी भुजाओं के बल से इस धनुष के स्वामी महादेव सहित संपूर्ण सुमेर परवत को हिला कर रख दू इस विशाल पृद्वी को अभी इसी समय रसातल में पहुचा दू ऐसा कहते हुए लक्षमर के नेत्र क्रोध से लाल हो गए उनकी भुजाएं फड़फडाने लगी और उनका संप पूर शरीर क्रोध की ज्वाला की कारण थर-थर कापने लगा तो इसी के साथ रमायन का नौवा अध्याए यनि की रमायन का नौवा एपिसोड भी समाप्त होता है हम उम्मीद करते हैं कि आपको यह एपिसोड भी अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और सभी लोगों के साथ शेयर जरूर करें और हाँ चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ओल पर सट करें इससे की हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सुसे पहले पहुंच सके अगर आप लोगों ने अभी तक रमायण के बागी एपिसोड नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रमायण की प्लेलिष्ट का लिंक है तो आप लोग वहां से क्लिक करके देख सकते हैं चलिए गाइस मिलते हैं हम अगले रवी बार ठीक सुबा ग्यारा बजे रमायण के दस्वे एपिसोड के साथ तक तक के लिए आप लोग देखते रहिए राष्ट्रे यूट्यूब चैनल थेंक्यू कि अ कि कि कर दो कि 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 झाल झाल